नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन, 1441 Recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सुरती घारी, बिना चीनी का सुगर फ्री घारी बनाएंगे ताकि आपके घर में कोई डायबिटिक पेशेंट हो वो भी इजीली एंजॉय कर सके। घारी का टेस्ट मीठा भी और शुगर का भी कोई टेंशन नहीं, बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे सबसे पहले घारी का जो ऊपर का लेयर है वो हम मैदे का बनाएंगे। तो पहले हम मैदे का आटा से गूँथ लेंगे। यहाँ पे हमने वन और आधा कप जितना मैदा लिया है उसको हमने बड़े बर्तन में ले लिया है। अब हम आटा गूँथने के लिए मोइन लेंगे। मोइन हम घी का लेंगे, वो हम दो चम्मच जितना मेल्ट करके रेडी कर लिया था। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से गूँथना है जिससे घारी का ऊपर का लेयर क्रिस्पी बने। आटे का कलर चेंज हो गया है, घी अच्छे से आटे में मिक्स हो गया है और परफेक्ट नाप इस तरह से गुट्ठी बना के चेक करेंगे। अच्छे से गुट्ठी बन रही है। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और आटा गूँथ लेंगे। आटा हमें ज़्यादा स्मूथ नहीं रखना है, पानी हमें ज़रूरत के हिसाब से ऐड करना होगा। गूँथ लेंगे। आटा गूँथ लिया है, सॉफ्टनेस आप देख सकते हो। इस तरह से रोटी का आटा गूँथते हैं उसी कंसिस्टेंसी में हमें आटा को गूँथ के रेडी किया है। अब हम आटे को अच्छे से सेट होने के लिए कवर करके साइड में रख देंगे। हमारा आटा सॉफ्ट हो जाए तब तक हम मावा रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे हमने 250 ग्राम जितना मावा लिया है, इसको हम पैन में रख देंगे। हम अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। यहाँ पे हमने बिना चीनी का मावा लिया है, आप देख सकते हो मावा हमारा गर्म होने के बाद मेल्ट होने लग गया है। अब हमें उसको अच्छे से चलाना है। हमारा मावा अच्छे से रोस्ट हो गया है, आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट और घी भी रिलीज़ होने लग गया है। जितना घी निकले उतना हम निकाल लेंगे, तब तक हमें रोस्ट करना है। आप देख सकते हो पहले से बाइंडिंग भी अच्छा सा आ गया है और पैन में पैन की सपाटी भी छूट रही है। अब हम उसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हम बादाम ऐड करेंगे। बादाम को हमने हल्का सा क्रश कर लिया है। क्रश किए हुए काजू ऐड कर लेंगे। आप पिस्ती भी ऐड कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें केसर ऐड करेंगे। केसर को हमने पहले से भिगो के रखा था 10 मिनट पहले। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। केसर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमें मावे को ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल लेंगे। हमारा मावा ठंडा हो गया है, हल्का सा गरम रखा है। अब हम शुगर फ्री शुगर ऐड करेंगे। शुगर फ्री शुगर हमने 2 चम्मच जितना लिया है। आप टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे हम रेगुलर चीनी ऐड नहीं करने वाले हैं, शुगर फ्री चीनी ही यूज़ करेंगे, जिससे शुगर वाले पेशेंट भी ये घारी को अच्छे से खा सके। अब हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है। आप टेस्ट करके बाद में शुगर ऐड कर सकते हो, कम लगे तो। अब हम घारी को शेप देना है। आप छोटी बड़िया बना सकते हो। थोड़ा पोर्शन लेंगे। हमने यहाँ पे छोटी कटोरी ली है, उसमें हम मावा ऐड कर लेंगे। इस तरह से अच्छे से सेट करना है, जिससे उसकी जो बॉर्डर है वो भी अच्छे से सेट हो जाए। इस तरह से प्रेस करके सेट कर लेंगे। और यहाँ पे हमने जो कटोरी ली है उसको हमने पहले से घी से गार्निश कर ली है। अब हम वापस उसको निकाल लेंगे। इस तरह से टैप करके हमें निकालना है। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा शेप बन के रेडी हो गया है। हमने ज़्यादा प्रेस भी नहीं किया, बहुत ही आसानी से सेट हो गया है। इस तरह से हम सारी घारियाँ मावा से बना के रेडी कर लेंगे। अच्छे से हमने शेप दे के रेडी कर लिया है। आप देख सकते हो 250 ग्राम मावा लिया था, उसमें 10 घारियाँ बन के रेडी हुई है। अब हम जो आटा सेट होने के लिए रखा था वो सेट हो गया है। अब हम आटे में से लोइयाँ बना के इस तरह से हम घारी का जो कवर होता है वो चारों तरफ से इस तरह से बेलना है।
ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा ठीक भी नहीं रखना है। इस तरह से हमारी पूरियाँ जैसे रेडी हो गई है, उसमें हम बीच में घारी का मावा जो रेडी किया था वो रख देंगे। इस तरह से हम कवर कर लेंगे। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा शेप आ गया है, बहुत ही अच्छे से बन गया है। ऊपर हल्का सा प्रेस करके ऊपर का जो ज़्यादा पार्ट होता है वो निकाल लेंगे और फिर से हम प्रेस कर लेंगे। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा शेप बन के रेडी हो गया है। इस तरह से हम सारी घारियाँ बना के रेडी कर लेंगे। हमने घारी बना के रेडी कर लिया है। अब हम घारी को फ्राई करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पे घी को गरम कर लिया है। गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखनी है। अब हम छाननी लेंगे, छाननी में ही फ्राई करना है। छाननी को हम इस तरह से घी के अंदर रख देंगे और हल्की सी छाननी को गरम कर लेंगे, जिससे घारी छाननी में चिपके नहीं। अब हम फ्राई करना है तो हमने जो कवर किया था वो पार्ट नीचे की साइड जाने देंगे और इस तरह से रखना है। एक एक करके हम फ्राई करना है। ऊपर से इस तरह से घी को डालते जाएंगे, स्प्रिंकल करके ही हमें फ्राई करना होगा। इस तरह से हम फ्राई करना है, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। आप देख सकते हो बबल्स आने लग गई है, नीचे की तरफ से फ्राई हो रही है, ऊपर की तरफ भी इस तरह से ही फ्राई करेंगे। यहाँ पे घारी को पलटना नहीं है, ऊपर का जो लेयर है वो क्रिस्पी होने लग गया है, हल्का सा बबल्स भी आने लग गया है। आप देख सकते हो इस तरह से एक एक करके ही हम सारी घारियाँ फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हो घारी फ्राई हो गई है, थोड़ा कलर भी चेंज हो गया है। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। घारी फ्राई हो गई है। अब हम जाम खंबातिया घी लिया है, उसको हमने मोल लिया है। अब हमें घारी को इस तरह से लेना है, ऊपर डिप करके प्लेट में रखना है। बाकी की घारी को भी हम इस तरह से ही डिप करके रेडी कर लेंगे। डिप करके रेडी कर लिया है। अब हम वापस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा घी ऊपर से ऐड करते जाएंगे।
हमने यहाँ पे घी ऐड कर लिया है। अब हम वापस उसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे, पिस्ती ऐड कर लेंगे जिसको हमने कट करके रेडी कर लिया था। बादाम ऐड कर लेंगे और ठंडा होने के लिए डीप फ्रीज़र में या फिर नॉर्मल फ्रीज में रख सकते हो। यहाँ पे हमने घी कम लिया है क्योंकि हम शुगर वाले के लिए बना रहे हैं। आप देख सकते हो घारी रेडी हो गई है। आप भी घर पर ही बनाइए, शुगर के पेशेंट को बिना परेशानी खिलाइए और बाकी सब भी ये घारी खा सकते हैं। पता भी नहीं चलेगा कि ये सुगर फ्री घारी है, नॉर्मल ही टेस्ट रहेगा। तो आप भी हमारी रेसिपी देख के घर पर ही बनाइए। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें।